नमस्ते दोस्तों, स्वागत है एक और शानदार वीडियो में। इस वीडियो में बात करेंगे किसान क्रेडिट कार्ड केसीसी कैसे अप्लाई किया जाता है। अगर आपका किसी भी बैंक में सेविंग अकाउंट है तो आप किसान क्रेडिट कार्ड ले सकते हैं। इसका काफ़ी सारा बेनिफिट है जो कि मैं आपको वीडियो के आगे बताने वाला हूं। तो इस वीडियो में बात करेंगे किसान क्रेडिट कार्ड का फॉर्म कैसे भरा जाता है और बैंक में कैसे सबमिट करेंगे और आपको कैसे मिलेगा। साथ में इस क्रेडिट कार्ड को लेने के लिए क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होता है और डॉक्यूमेंट की ज़रूरत क्या-क्या होता है। तो सबसे पहले बात करते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में। तो किसान क्रेडिट कार्ड अप्लाई करने के लिए सबसे पहले एक किसान होना चाहिए, उसकी एज 18 साल से लेके 75 साल के बीच में होना चाहिए। वो किसान क्रेडिट कार्ड के लिए एलिजिबल हैं और वो अप्लाई कर सकते हैं। केसीसी यानी किसान क्रेडिट कार्ड अप्लाई करने के दो तरीके हैं। पहला तरीका तो ये है कि आप कोई भी सीएससी सेंटर पे जाके अपना किसान क्रेडिट कार्ड अप्लाई करवा सकते हैं। दूसरा तरीका ये है कि आपका जिस भी बैंक में आपका सेविंग अकाउंट है उस बैंक में जाके किसान क्रेडिट कार्ड का एक फॉर्म आता है, उसको फिल करके आप सबमिट करेंगे तो अप्लाई हो जाएगा। बैंक में जब जाएंगे तो आपको कुछ इस तरह का फॉर्म दिखेगा जिसमें loan application form for agriculture credit for PM Kisan beneficiaries लिखा हुआ रहता है, जिसमें आपको सबसे पहले यहाँ पे लिखा हुआ रहता है। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको नेम ऑफ बैंक यानी कि बैंक का नाम लिखना होगा। जिस भी बैंक में आप जा रहे हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, वहाँ पे उस बैंक का नाम आप लिखेंगे। उसके बाद यहाँ पे आप ब्रांच का नाम लिखेंगे। उसके बाद यहाँ पे देखिए फॉर ऑफिस यूज़, तो यहाँ पे आपको किसी भी तरह का कुछ भी डिटेल फिल करने की ज़रूरत नहीं है, ये बैंक वाले फिल करेंगे। उसके बाद यहाँ पे नीचे आपको दिखेगा टाइप ऑफ केसीसी और अमाउंट ऑफ लोन रिक्वायर्ड। यहाँ पे देखिए हम एक नया केसीसी यानी किसान क्रेडिट कार्ड अप्लाई कर रहे हैं तो इस बॉक्स में टिक करेंगे और आप कितना अमाउंट चाहते हैं अपने क्रेडिट कार्ड पे उस अमाउंट को आप यहाँ पे डालेंगे। जैसे कि मैं अगर डेढ़ लाख चाहता हूँ तो यहाँ पे मैं डेढ़ लाख लिखूंगा। देखिए आपको पर्टिकुलर ऑफ अप्लीकेंट, यहाँ पे नेम ऑफ अप्लीकेंट है तो आपको यहाँ पे अप्लीकेंट का नाम लिखना होगा। उसके बाद यहाँ पे उस व्यक्ति का अकाउंट नंबर लिखना होगा जो कि पीएम किसान बेनिफिशरी होना चाहिए। साथ में यहाँ पे कुछ और स्कीम आपको देखने को मिल जाता है, जैसे कि यहाँ पे नेम ऑफ स्कीम, जैसे कि प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना और प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना। प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना जिसका एनुअल प्रीमियम है बारह रुपये और आपका जो एश्योर्ड होगा वो दो लाख रुपए तक का इंश्योरेंस हो जाएगा। अगर आप इसको एक्टिवेट करना चाहते हैं तो येस पे टिक करेंगे, नहीं एक्टिवेट करना चाहते हैं तो नो पे टिक करेंगे। उसी तरह से है प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना जिसका एनुअल प्रीमियम है तीन सौ तीस रुपये, जिसका यहाँ पे आपको दो लाख रुपए का इंश्योर्ड मिलेगा। तो यहाँ पे अगर आप इसको एक्टिवेट करना चाहते हैं तो यस करेंगे, नहीं करना चाहते हैं तो नो करेंगे। फिलहाल यहाँ पे नो नो पे आपको टिक करना चाहिए। अगर आप ये दोनों एक्टिवेट करते हैं योजना को तो आपके अकाउंट से बारह रुपये इसका कटेगा प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना का और तीन सौ तीस रुपये प्रधानमंत्री जीवन ज्योति योजना का आपके अकाउंट से डेबिट होगा। अगर आप यस पे टिक करते हैं तो, अगर आप नो पे करते हैं तो आपको कोई भी पैसा आपके अकाउंट से नहीं कटेगा इस योजना के लिए। उसके बाद यहाँ पे आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको लिखा हुआ मिल जाएगा डिटेल्स ऑफ एग्जिस्टिंग लोन। यदि आपने किसी और बैंक से लोन लिया है तो उसका डिटेल आप यहाँ पे फिल करेंगे। जैसे कि आप यहाँ पे बैंक का नाम लिखेंगे और ब्रांच नाम लिखेंगे और यहाँ पे फैसिलिटी यानी कि किस के कारण से आप यहाँ पे लोन लिया था वो लिखेंगे। और यहाँ पे आउटस्टैंडिंग अगर कोई पैसा बकाया है उस लोन का तो आप यहाँ पे लिखेंगे। अगर आपने कोई भी ओवर ड्यू किया है कोई भी अमाउंट तो उसका आप यहाँ पे अमाउंट लिखेंगे। उसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ particular of total land holding of the applicant and crops. यहाँ पे आपको अपने लैंड होल्डिंग का डिटेल फिल करना होगा जहाँ पे आप खेती करते हैं तो यहाँ पे नेम ऑफ the village यानी कि अपने गांव का नाम लिखना होगा। उसके बाद सर्वे या खसरा नेम जो कि आपके खतियान में मिल जाएगा तो यहाँ पे आप खसरा नंबर लिखेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपका ज़मीन अपना खुद का है या फिर आपने लीज पे लिया है या फिर शेयर क्रॉपर का मतलब होता है बंटवारा, तो यहाँ पे अगर आपका अपना खुद का है तो यस पे यहाँ पे यस टिक लगाएंगे। लीज पे लिया है तो यहाँ पे लीज पे टिक करेंगे और यहाँ पे बंटवारा है तो यहाँ पे टिक करेंगे। जितना भी आपका ज़मीन है वो आप यहाँ पे एकड़ में लिखेंगे। उसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ name of the crop to be ground यानी कि अभी उस ज़मीन पे किस चीज़ का खेती लगा हुआ है, खरीफ फसल या फिर रबी फसल या फिर कोई और फसल है तो उसके अनुसार आप यहाँ पे टिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको यहाँ पे मिलेगा KCC to fisher and animal husbandry farmer. अगर आप अपने किसान क्रेडिट कार्ड को फिशर और कुछ एनिमल्स पालने के लिए यूज़ करना चाहते हैं तो उसका डिटेल आप यहाँ पे फिल करेंगे। जैसे कि अगर आप मछली पालन में या फिर कोई भी एनिमल पालन में अगर किसान क्रेडिट कार्ड को यूज़ करना चाहते हैं तो उस विलेज का नाम लिखेंगे और यहाँ पे कोई डेयरी है, एनिमल है, शिप है, गोट है, पिग्स है या फिर क्या है वो आप यहाँ पे लिखेंगे या फिर टिक करेंगे। उसकी डिटेल आप यहाँ पे फिल करेंगे। अगर आप केसीसी यानी किसान क्रेडिट कार्ड को फिशर्स या फिर कोई भी एनिमल पालन के लिए यूज़ नहीं करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे कोई भी डिटेल फिल करने की आपको ज़रूरत नहीं है। उसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है security purpose to be the offered. अगर आपसे बैंक सिक्योरिटी मांगती है तो यहाँ पे आप क्या ऑफर करेंगे, तो यहाँ पे आप यहाँ पे लैंड ऑफर कर सकते हैं या फिर अगर आप, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि एक लाख साठ हज़ार रुपये से अगर आप ज़्यादा का अमाउंट लेते हैं तो आपको कुछ गिरवी रखना होगा। अगर आप एक लाख साठ हज़ार तक का लोन लेते हैं तो यहाँ पे कोई भी गिरवी रखने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे गिरवी रखने के लिए जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ पर्टिकुलर ऑफ कोलेक्ट्रल सिक्योरिटी, तो यहाँ पे कोलेक्ट्रल मतलब होता है कुछ भी गिरवी रखना। तो अगर गिरवी रखना चाहते हैं तो यहाँ पे आप उस नाम भरेंगे और बैंक में जमा करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको फाइनल डिक्लेरेशन मिल जाता है जो कि आप यहाँ पे पढ़ेंगे। उसके बाद यहाँ पे आप सिग्नेचर करेंगे अगर आप अंगूठा लगाते हैं तो आप अंगूठा लगाएंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे कुछ भी फिल करने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पे डेट लिखेंगे। उसके बाद यहाँ पे बाकी का काम जो है वो बैंक वाले आपको करके दे देंगे। तो यही वो एप्लीकेशन है जिसको आपको पूरा फॉर्म फिल करके बैंक में जमा करना होगा। उसके बाद आपका किसान क्रेडिट कार्ड अप्लाई कर दिया जाएगा।